साथियों, भारत में आज ईज ऑफ लिविंग हमारी प्राथमिकता है। न्यू india में किसी को अपनी बेसिक जरूरतों के लिए भटकना न पड़े, इसके लिए अनेक विध काम किए जा रहे हैं। आज जब आप भारत में रह रहे अपने परिजनों, अपने रिश्तेदारों से बात करते हैं तो आप परिवर्तन महसूस करते हैं। मैं जरा आपसे पूछना चाहता हूं, पूछ लूं, क्या आपको ये चेंज चेंज फील हो रहा है? भारत के तेवर और कलेवर बदलते दिख रहा है, पक्का दिख रहा है। भारत और भारतीयों का सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ा है कि नहीं बढ़ा है? माथा ऊंचा कर करके जी रहे हैं कि नहीं जी रहे हैं? आंख में आंख मिलाकर बात कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? ये सब कुछ इसलिए हो पा रहा है क्योंकि बीते पांच वर्षों में सामान्य मानवी के जीवन को आसान बनाने पर बल दिया गया है। देश के करोड़ों गरीब परिवारों के लिए घर बनाए गए, घरों में टॉयलेट, बिजली, गैस कनेक्शन, ऐसी हर मूलभूत सुविधा पहुंचाने का हमने बीड़ा उठाया। आज भारत का लगभग हर परिवार बैंकिंग से जुड़ा हुआ है।
Mobile phone, internet Bharat के सामान्य से सामान्य परिवार की पहुंच में है। दुनिया में दुनिया में सबसे सस्ता इंटरनेट डेटा अगर कहीं है तो वो भारत में है। आज भारत में अधिकतर सर्विसेज की डिलीवरी डिजिटली हो, इसके प्रयास आगे बढ़ाए जा रहे हैं। सामान्य से सामान्य परिवार को भी सोशल सिक्योरिटी की सुविधा दी जा रही है। इंश्योरेंस हो या पेंशन, बहुत ही मामूली प्रीमियम पर गरीब से गरीब को उपलब्ध कराई जा रही है। इतना ही नहीं, करीब पचास करोड़ भारतीयों को पांच लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की व्यवस्था भी की गई है। साथियों, यही वो बदलाव है जिसके कारण एक सौ तीस करोड़ भारतीयों ने पहले से भी बड़े जनादेश से इस सरकार को चुन करके फिर एक बार आपकी सेवा करने का अवसर दिया है। हर भारतीय को ये विश्वास हुआ है कि भारत के सपने पूरे हो सकते हैं, आशाएं और आकांक्षाएं पूरी हो सकती हैं, संकल्प सिद्ध हो सकते हैं। भारत की इसी आस, इसी विश्वास के बल पर आपका ये सेवक नए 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 संकल्पों को सिद्ध करने में जुटा है। हमारे लक्ष्य ऊंचे हैं, लेकिन जब आपके पास एक सौ तीस करोड़ लोगों की भुजाएं हो तो हौसला मिल ही जाता है। भारत आज आगे बढ़ रहा है तो सिर्फ सरकार की कोशिशों से नहीं, बल्कि करोड़ों भारतीयों की भागीदारी से आगे बढ़ रहा है। और दोस्तों, मुझे कहने में संकोच नहीं है और मैं सर झुका करके कहना चाहता हूं, सरकार सिर्फ स्टीयरिंग पर है, सरकार सिर्फ स्टीयरिंग पर बैठी है, एक्सेलेरेटर पर देश की जनता का हौसला।